हेलो डॉग लवर्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपका Dog या पप्पी लंगड़ा के चलता है, किस कारण से लंगड़ा करके चल रहा है, Chalne mein dhikat आ रही है, सूजन आ गई है, या इस तरह की यदि आपके Dog में दिक्कत होती है, वह छोटा पप्पी हो या Dog हो, तो उसके बारे में किस तरह का ट्रीटमेंट आपको करवाना चाहिए, कौन सी medicine देनी चाहिए, किस तरह के लिक्विड आपके Dog या पप्पी को देने चाहिए, इसके बारे में आज आपको इस video के अंदर डिटेल से बताया जाएगा। इसलिए video को पूरी देखना, अच्छी और सही जानकारी आपको दी जाएगी। देखो, यदि आपका चाहे Dog हो या अडल्ट Dog हो या पप्पी हो, पहले तो ये देखना चाहिए कि कहीं पर उसको चोट तो नहीं लगी है। देखो, लंगड़ा करके चल रहा है तो चोट लगने की वजह से भी आपका Dog है वह लंगड़ा करके चल सकता है, या किसी इस तरह की यदि कोई दिक्कत आ जाए या कोई इस तरह की जॉइंट में कोई प्रॉब्लम हो जाए तो भी आपका Dog langdakar के चल जा सकता है, या कहीं से गिर जाए, ऊंची जगह से यदि Dog छलांग मार रहा है तो उससे गिर जाए तो उससे मोच भी हो सकती है, उससे भी लंगड़ा करके चल सकता है। या कोई चीज़ या वस्तु उसके ऊपर जो टांग है उस पर गिर जाए तो भी Dog langdakar के चल सकता है। या Dog के पैरों के अंदर किसी तरह का कोई इन्फेक्शन हो जाए या कुछ इस तरह की कील या कुछ इस चुभ जाए, वो भी पूरी जांच आपको Dog की कर लेनी चाहिए। पहले तो उसकी अच्छी तरह से हिस्ट्री ले लेनी चाहिए। या कहीं पर Dog यदि गिर जाए तो उसकी वजह से कहीं हड्डी टूट जाए, हड्डी यदि टूटती है तो वो क्या है कि आपको अच्छी तरह से पता लग सकता है। जब भी पूरे पैर को आप अच्छी तरह से उसकी जांच करेंगे, थोड़ा सा हिलाएंगे, यदि चरचर की आवाज़ आ रही है या आपको लग रहा है कि पता लग जाएगा हड्डी टूटी हुई है, तो यदि हड्डी टूटी हुई है तो आपको उसका ट्रीटमेंट जितने भी जो वेटरनरी डॉक्टर है उससे संपर्क आपको ज़रूर करना चाहिए, उसका ट्रीटमेंट बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। यदि आपको लग रहा है कि Dog के अंदर सूजन भी आ रही है और क्रैक सा दिख रहा है आपको, तो उसका एक्सरा ज़रूर करवा लेना चाहिए। एक्सरे करा करके और उसका ट्रीटमेंट आप अपने Dog का करवा सकते हैं अपने वेटरनरी डॉक्टर से। बट यदि आपको ये पूरी जांच कर ली है फिर भी यदि आपका Dog langdakar के चल रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, तो उस स्थिति में मैं आपको बता रहा हूँ कि आप अपने Dog को एक तो जो ये सिरप आती है न्यूरोकाइंड के नाम से, Nurokind pet के नाम से जो मैनकाइंड की आती है, यदि आपका बड़ा Dog है तो उसे 10 एम एल सुबह और 10 एम एल शाम। बड़े Dog का मतलब है कि जिनका बॉडी वेट 20 केजी से ज़्यादा है या अडल्ट Dog है तो 10 एम एल सुबह और 10 एम एल शाम को पर डे कंटिन्यूटी उसकी स्टार्ट कर देनी है। क्योंकि नर्वस से संबंधित किसी भी प्रकार की यदि आपके Dog के अंतर्गत बीमारी है तो उसकी रोकथाम के लिए ये सिरप तो उसको साथ में देनी ही होगी। साथ ही साथ आपको जो Inflavet टेबलेट आती है ढाई एम जी की, जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, विरबे कंपनी की Inflavet tablet. वह टेबलेट आप अपने Dog को, जिनका बॉडी वेट 10 से 12 केजी है, तो उसे आप एक टेबलेट पर डे के हिसाब से उसे देनी है। और यदि फर्स्ट दिन तो आपको एक टेबलेट सिंगल डोज देनी है और सेकंड डे आपको क्या करना है कि 10 से 12 केजी का बॉडी वेट का यदि Dog है तो उसे हाफ टेबलेट सुबह और हाफ टेबलेट शाम को लगातार 5 से 7 दिन आपको ये Inflavet tablet देनी है। जिनका बॉडी वेट 20 केजी है तो आप 20 से 25 केजी है दो टेबलेट और पच्चीस पचास के जी है तो उसे आप चार टेबलेट पर डे के हिसाब से ढाई एम जी आती हैं, वह आप अपने Dog को दे सकते हैं। जो एक 10 टेबलेट का जो एक पत्ता आता है वो लगभग नब्बे रुपये के लगभग इसकी एम आर पी होती है, इतना महंगा में नहीं आता, ये आप दे सकते हैं। साथ ही साथ आप अपने Dog को उसमें मसाज भी आपको करनी है, जैसे लंगड़ा करके चल रहा है, दर्द है, थोड़ी सूजन है, तो इन्फ्लामिन के नाम से जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है हिमालय की जो ऑइंटमेंट आती है, उस ऑइंटमेंट का भी प्रयोग आपको अपने Dog पर करना है या उससे मालिश करनी है। मालिश दोनों तरफ से नहीं करनी, एक ही तरफ से आपको आराम से क्रीम लगा करके एक साइड ऊपर से नीचे आपको उससे हल्के हल्के हाथ से मालिश करनी है, यानी इन्फ्लामिन का आप प्रयोग करना है। इस तरह से आप अपने Dog की जो मोच है, मरोड़ है, Chalne mein dhikat है, तो आप अपने Dog को दिखा सकते हैं। और यदि अदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है तो कौन से ऐसे इंजेक्शन लगाए जाएंगे, कौन से इस तरह की जो ट्रीटमेंट किया जाएगा, वो आप अपने जो वेटरनरी डॉक्टर है उनसे संपर्क कर सकते हैं, वही उनका इंजेक्शन लगा करके या अदर जो प्रॉब्लम हो गई है उनकी सोल्व कर लेंगे। लेकिन जो यदि आपको इस तरह की जो मैंने दिक्कत बताई है उसके अंतर्गत आपको ये क्रीम इन्फ्लावेट जो टेबलेट आती है वो ढाई एम जी की Inflamin ointment, ये प्रयोग करें, हंड्रेड परसेंट आपके Dog को फ़ायदा मिलेगा। यदि आपको Dog के ऊपर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें, मेरी वीडियो को आप अपने जितने भी Dog लवर्स हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। यदि आपने अभी भी चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लें, क्योंकि चैनल पर भी Dog के बारे में बहुत ही अच्छी और सही सटीक जानकारी आपको इस चैनल पर ऐसे मिलती रहेगी। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।